नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में SBI bluechip mutual fund का रिव्यू करने जा रहे हैं। लार्ज कैप कैटेगरी का ये म्यूचुअल फंड है और जो म्यूचुअल फंड हाउस है वो है एसबीआई म्यूचुअल फंड, जो कि आज की तारीख में भारत में सबसे बड़ा म्यूचुअल फंड हाउस या एएमसी है। दोस्तों, आज के SBI bluechip mutual fund के रिव्यू में हम पांच चीजों पर फोकस करेंगे। पहला, फंड के बारे में बताएंगे और उसकी NAV बताएंगे आपको, परफॉर्मेंस बताएंगे, शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म दोनों परफॉर्मेंस बताएंगे, रिस्क के बारे में बताएंगे कि आप ज्यादा रिस्क या कम रिस्क कैसा ले रहे हैं इस फंड में, वो हम बताएंगे, पोर्टफोलियो की डिटेल्स बताएंगे, टॉप टेन कौन से पोर्टफोलियो के स्टॉक्स है वो हम आपको इन्फॉर्म करेंगे, और लास्ट में वर्डिक्ट कि आपके गोल्स के लिए ये फंड आपके लिए ठीक है या नहीं है। तो SBI bluechip mutual fund का ओवरव्यू दे देते हैं। देखिए, ये 80% इन्वेस्टमेंट जो है लार्ज कैप स्टॉक्स में करेगा। अब दोस्तों, लार्ज कैप स्टॉक्स जो होते हैं, जो एक से सौ नंबर के बीच में जिनका मार्केट कैपिटलाइजेशन होता है। दोस्तों, मार्केट कैपिटलाइजेशन के बारे में अगर आपको इंफॉर्मेशन चाहिए, जानना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में मार्केट करके लिखिए, हम जरूर एक अलग से वीडियो बना देंगे मार्केट कैपिटलाइजेशन पर। फिलहाल जान के रखिए, जो बड़ी सौ कंपनियां हैं उस पर यह फंड इन्वेस्ट करेगा। बाकी का जो बीस परसेंट पैसा या उससे कम का जो पैसा है वो मिड कैप फंड या फिर मिड कैप स्टॉक्स या दूसरे स्टॉक्स या फिर डेट या मनी मार्केट में फंड इन्वेस्ट करेगा। और फंड का हमेशा से ऑब्जेक्टिव यही रहेगा कि लॉन्ग टर्म के लिए ग्रोथ हो कैपिटल का, यानी पैसा आपका लॉन्ग टर्म में अच्छा खासा कंपाउंड हो और पैसा आपका return अच्छा से ज्यादा मिले आपको, यही उनका ऑब्जेक्टिव लॉन्ग टर्म के लिए रहेगा। फंड के बारे में जानकारी दे दे दोस्तों, फंड को चौदह साल से ज्यादा हो चुके हैं। चौदह फरवरी दो हज़ार छह को फंड शुरुआत हुआ था और आज की तारीख में nineteen thousand six hundred thirty three point seven nine crore rupees ये मैनेज करता है, यानी अप्रोक्सीमेटली दोस्तों ये बीस हजार करोड़ रुपए के आसपास पैसा मैनेज कर रहा है, जो कि अपने में बहुत बड़ी चीज है दोस्तों। डायरेक्ट प्लान में अगर आपने इन्वेस्ट किया है तो जो लेटेस्ट NAV है वो है थर्टी सेवन पॉइंट जीरो फोर और रेगुलर प्लान में इन्वेस्ट किया है तो थर्टी फोर पॉइंट सिक्स नाइन। तो दोस्तों ये डिफरेंस रहता ही है, डायरेक्ट प्लान में NAV थोड़ी ज्यादा रहती है क्योंकि खर्चा थोड़ा कम रहता है दोस्तों। फंड मैनेजर है मिस सोहिनी अंदानी और इस फंड को सितंबर दो हज़ार दस से वो मैनेज कर रहे हैं। बेंचमार्क है फंड का S and P B S E hundred index. दोस्तों परफॉर्मेंस पर आते हैं। देखिए, परफॉर्मेंस पे हमने शॉर्ट टर्म का परफॉर्मेंस पहले लिया है, लेकिन दोस्तों कभी भी म्यूचुअल फंड का शॉर्ट टर्म परफॉर्मेंस को लेकर इन्वेस्टमेंट करना सही रणनीति नहीं है, स्ट्रेटेजी नहीं है। लेकिन हमने यहाँ पर इसीलिए लिया है क्योंकि पिछले तीन महीनों में बहुत कुछ मार्केट में हुआ है, तो हमने ये कैप्चर करने के लिए कि मार्च के महीने में जो मार्केट गिरी तो फंड पर कैसा प्रभाव पड़ा और उसके बाद में जब अप्रैल मई में मार्केट ऊपर बढ़ी तो फंड ने कैसा परफॉर्म किया, तो वो चीज को कैप्चर करने के लिए हमने शॉर्ट टर्म का रखा है दोस्तों यहाँ पर एज ए रिसर्च। देखिए एक महीने में फंड ने देखिए 8.67% return दिया है और वही जो इंडेक्स है ये है लाइट ग्रीन कलर में इंडेक्स 9.39% return दिया है और जो इक्विटी लार्ज कैप की जो कैटेगरी है उसने 9.09% return दिया है। तो फंड ने हम एक तरीके से कह सकते हैं लगभग बराबर ही दिया है, ऐसा बिल्कुल हम नहीं कहेंगे कि फंड ने खराब परफॉर्म किया है, थोड़ा सा नीचे है लेकिन लगभग ठीक ठाक परफॉर्म किया है तीन महीने में। यानी आप समझ लीजिए मार्च 10 से जून 10, ये तीन महीने हुए, तो फंड देखिए minus five point two three percent है और वहीं पर यहाँ minus two point six seven percent है। S and P B S E hundred जो उनका जो इंडेक्स है और minus three point one equity large cap का कैटेगरी है, तो यहाँ पर फंड थोड़ा नीचे हो गया है। वाईटीडी, वाईटीडी यानी 2020 जनवरी 1 से क्या return है ये देखिए, फंड ने दिया है minus sixteen point five five, YTD return जो इंडेक्स का है 15.93 और ये है 15.03। तो इंडेक्स के हिसाब से तो इक्वल ही return दिया है दोस्तों, लेकिन कैटेगरी ने उससे भी अच्छा परफॉर्म किया है दोस्तों। अब एक साल में return देखिए, फंड है माइनस फोर्टीन पॉइंट फोर एट और वहीं पर इंडेक्स है माइनस थर्टीन पॉइंट एट सिक्स और कैटेगरी है ट्वेल्व पॉइंट एट सेवन। तो दोस्तों ऐसा नहीं कह सकते कि फंड ने बहुत खराब परफॉर्म किया है, ये भी नहीं कह सकते अच्छा किया है, हम कह सकते हैं कि फंड ने मीडियम या ठीक ठाक परफॉर्म किया हुआ है दोस्तों। अपनी कैटेगरी और जो इंडेक्स है जिसको बीट उसे करना चाहिए उसे वो नहीं कर पा रहा है, लेकिन वो बहुत नीचे भी नहीं है, एक डेढ़ परसेंट से ही वो अंडर परफॉर्म कर रहा है शॉर्ट टर्म में। लेकिन लॉन्ग टर्म में फंड क्या कर रहा है देखिए, लॉन्ग टर्म में तीन साल में फंड का return है माइनस जीरो पॉइंट सेवन वन और वहीं पर इंडेक्स का return है टू पॉइंट जीरो नाइन और इक्विटी लार्ज कैप की कैटेगरी का return है वन पॉइंट सिक्स नाइन। तो यहाँ पर आपको सिग्निफिकेंट अंडर परफॉर्मेंस देखने को मिल रही है, दो से तीन परसेंट तक यहाँ पर अंडर परफॉर्म किया हुआ है। शॉर्ट टर्म में फिर भी हम मान सकते हैं क्योंकि वॉलेटिलिटी रहती है, लेकिन लॉन्ग टर्म में तीन साल में ये है सिचुएशन। पांच साल में देखिए five four point seven six percent, यहाँ फाइव पॉइंट एट सेवन और यहाँ है फाइव पॉइंट जीरो सेवन। तो कैटेगरी के हिसाब से ठीक ठाक परफॉर्म कर रहा है, लेकिन अपने इंडेक्स को तो फंड बीट नहीं कर पाया है दोस्तों। अब सात साल में, लेकिन अब देखिए यहाँ सिचुएशन चेंज हो रही है, फंड है 11.14%, इंडेक्स है 9.7 और वही जो इक्विटी की जो लार्ज कैप कैटेगरी है 9.41। तो यहाँ पर फंड ने लॉन्ग टर्म में अपनी कैटेगरी को और अपने इंडेक्स को दोनों को बीट किया है। तो इससे एक चीज समझ में आती है दोस्तों कि लॉन्ग टर्म में अगर आप इन्वेस्ट करें, अच्छा म्यूचुअल फंड हो, अच्छे फंड मैनेजर्स हो, अच्छा फंड हाउस हो, जिसकी रिसर्च टीम बहुत अच्छी हो, तो फिर अच्छा रिटर्न्स मिलते ही हैं दोस्तों। खैर ये तो एक डेटा है। 10 साल में देखिए 9.66% रिटर्न है। वहीं पर सेंसेक्स जो BSE 100 TRI है, सॉरी, उसका है 8.41 और इसका है कैटेगरी का है 8.1। तो यहाँ पर भी फंड ने देखिए ऑलमोस्ट 1 पॉइंट हम कह सकते हैं 25% से एक्स्ट्रा रिटर्न दिया हुआ है, तो जो कि अच्छी बात है दोस्तों। तो लॉन्ग टर्म में फंड अच्छा कर रहा है दोस्तों। शॉर्ट टर्म में थोड़ी वॉलेटिलिटी है, अभी हम देख सकते हैं परफॉर्म नहीं किया है पिछले एक साल में, 3 साल में, तो हम लोग को और देखना चाहिए अगले 3-6 महीनों में क्या होता है। हम फिर से एक बार रिव्यू करेंगे 3-4 महीनों के बाद, प्रेफरेबली सितंबर अक्टूबर में, कि फंड की कैसी स्थिति है दोस्तों, जब चीजें और ज्यादा क्लियर होंगी। अभी तक तो दोस्तों हमने आपको रिटर्न बताया, अब रिस्क बताते हैं। रिस्क में शार्पे रेशियो को हमने लिया है, 3 साल का शार्पे रेशियो मॉर्निंग स्टार से हमने डेटा लिया है। अब यहाँ पर रिस्क को आप देखिए, ये ज्यादा होना चाहिए। तो फंड का देखिए माइनस जीरो पॉइंट वन फोर है, कैटेगरी का माइनस जीरो पॉइंट जीरो सिक्स है और ये है माइनस जीरो पॉइंट जीरो टू। तो ये ज्यादा नहीं है, ये कम है, तो ये अच्छा नहीं होता है। तो शार्पे रेशियो ठीक ठाक मैनेज नहीं है। दूसरा स्टैंडर्ड डिविएशन भी दिखा देते हैं। स्टैंडर्ड डिविएशन कम होना चाहिए इंडेक्स के कंपैरिजन में या कैटेगरी के कंपैरिजन में। तो आप देखिए फंड का स्टैंडर्ड डिविएशन कम है, लेकिन उतना भी कम नहीं है। आपको यहाँ पर फिगर में बहुत ज्यादा दिख रहा होगा, लेकिन ये अप्रोक्सीमेटली उतना ही है। लेकिन फिर भी फंड को हम मार्क्स तो देंगे ही, उसने स्टैंडर्ड डिविएशन में ठीक ठाक काम किया है। अब अपसाइड कैप्चर रेशियो देखिए, जब इंडेक्स 100 पॉइंट ऊपर जाता है तो कैटेगरी 88 पॉइंट ऊपर जाती है और फंड 91 पॉइंट ऊपर जाता है। तो कैटेगरी को तो फंड बीट कर रहा है, लेकिन इंडेक्स को बीट नहीं कर पा रहा है। तो ये ठीक ठाक परफॉर्मेंस हम कह सकते हैं। डाउनसाइड कैप्चर रेशियो देखिए, 100 पॉइंट अगर इंडेक्स नीचे जाता है तो कैटेगरी 95 पॉइंट नीचे जाती है, तो वो अच्छा है, कैटेगरी कम नीचे जाती है, लेकिन फंड 100 पॉइंट ही नीचे जाता है। ये 3 साल का अगर डेटा देखें तो, तो ये, ये भी हम ठीक ठाक ही कह सकते हैं, बहुत अच्छा नहीं कह सकते। अगर 90 होता या 85 होता तो बहुत अच्छा रहता, 100 है तो हम कह सकते हैं जितना इंडेक्स नीचे जाता है ये भी उतना ही नीचे जाता है। फंड के पोर्टफोलियो में 56 स्टॉक्स है, 56 स्टॉक है दोस्तों, और उसमें से जो टॉप के 10 स्टॉक्स है जो हम आपके सामने लाए हैं वो पूरे फंड का 44.3% हिस्सा है। तो ये 10 स्टॉक पर बहुत ज्यादा उम्मीदें रहेंगी फंड को कि ये स्टॉक परफॉर्म करे तो फंड भी परफॉर्म करे। पहला है HDFC बैंक, देखिए 9% से ज्यादा का जो एसेट है फंड फंड का वो मैनेज कर रहा है। एचडीएफसी बैंक जो टोटल आपने एसेट देखा उन्नीस हजार के आसपास, नाइन परसेंट पैसा एचडीएफसी बैंक में लगा है। फिर है आईसीआईसीआई बैंक, फिर है आईटीसी, फिर है डीवीज लेबोरेटरीज, फिर रिलायंस इंडस्ट्रीज, फिर है नेस्ले, फिर लार्सन एंड टूब्रो सातवां नाम, आठवां नाम है एचसीएल टेक्नोलॉजी आईटी की कंपनी है, एचडीएफसी लिमिटेड नौवां नाम है और दसवां नाम है कोटक महिंद्रा बैंक। हम यहाँ पर देख सकते हैं दो तीन चार, चार टोटल फाइनेंस की कंपनी है दोस्तों, यानी जो बैंक्स है टोटल चार है। आईटी में सिर्फ हम एक ही नाम देख पा रहे हैं, बाकी एफएमसीजी, हेल्थ केयर, एनर्जी सब मिलाकर थोड़े नाम हम यहाँ पर देख पा रहे हैं दोस्तों। अब लास्ट में वर्डिक्ट, वर्डिक्ट में दोस्तों लॉन्ग टर्म परफॉर्मेंस अच्छा रहा है फंड का, शॉर्ट टर्म में ये बराबर का परफॉर्म किया है। देखिए बहुत खराब भी परफॉर्म नहीं किया, ये भी चीज हमको समझनी चाहिए। मार्केट खराब थी, ऐसा नहीं है कि मार्केट 10% नीचे थी तो ये 15% नीचे गिरा है, नहीं, उसके आसपास ही है, 1% थोड़ा ज्यादा गिरा हुआ है दोस्तों। तो उस हिसाब से फंड ने अच्छा मैनेज किया हुआ है, जो भी रिटर्न वाला पार्ट था, रिस्क भी हमने देखा ठीक ठाक मैनेज किया हुआ है। तो हम एक तरीके से कह सकते हैं कि ये अबव एवरेज फंड है और उसने जो भी इन्वेस्टर्स है उनको निराश नहीं किया हुआ है, खासकर लॉन्ग टर्म में तो दोस्तों। तो इसीलिए म्यूचुअल फंड में कहा भी जाता है इक्विटी म्यूचुअल फंड में कि लार्ज या लॉन्ग टाइम के लिए सोचिए, और ऐसा नहीं है कि एक दो साल या एक दो महीने के लिए आप सोचिए, पांच साल सात साल के लिए अपने जरूर जो भी आपका जो भी ऑब्जेक्टिव होगा उसके हिसाब से टाइमिंग रखिए दोस्तों। फंड मैनेजर एक्सपीरियंस्ड है और इनफैक्ट नवनीत मुनोत साहब भी है बिल्कुल हेड में, तो वो भी बहुत ही एक्सपीरियंस्ड है। फंड हाउस टीम बहुत ही एक्सपीरियंस्ड है, एसबीआई म्यूचुअल फंड की टीम है बहुत ही एक्सपीरियंस्ड है। और आज की तारीख में दोस्तों फिर से बता दें, एसबीआई म्यूचुअल फंड सबसे बड़ा एएमसी है इंडिया में दोस्तों। लेकिन आपको ये फंड में इन्वेस्ट करना है कि नहीं, उसके लिए आपको अपना एसेट एलोकेशन देखना है और गोल्स देखना है दोस्तों। अगर आप सीनियर सिटीजन है या, या रिटायरमेंट के पास आ रहे हैं, 55 साल के पास आ रहे हैं, तो फिर ये फंड आपके लिए थोड़ा रिस्की हो जाएगा, क्योंकि ये इक्विटी फंड है तो और लॉन्ग टर्म 7-8 साल के लिए आप इन्वेस्ट करेंगे तो उतना ठीक नहीं रहेगा आपके लिए। फिर दूसरी कैटेगरी ठीक रहेगी जो आप अपने फाइनेंशियल प्लानर के साथ डिस्कस कर सकते हैं। लेकिन जो यंग है, 25-30 साल के हैं, जो फंड में 7-8 साल इन्वेस्ट कर सकते हैं और लार्ज कैप कैटेगरी के बारे में सोच रहे हैं, तो हम एक तरीके से कह सकते हैं कि ये ठीक-ठाक फंड है, आपको बहुत दुखी तो नहीं करेगा। और उसने नहीं किया है पास्ट में, उसके हिसाब से हम बोल सकते हैं कि बहुत दुखी नहीं करेगा। लेकिन हाँ, अपना एसेट एलोकेशन जरूर देखें, ऐसा नहीं है कि पूरा पैसा एक ही म्यूचुअल फंड में डाल दे। छोटा सा वीडियो था दोस्तों, हमने यहाँ पर रिव्यू में जितनी भी जानकारियां हो सकती है फंड के बारे में इकट्ठी करके आपको देने की कोशिश की। वीडियो अच्छा लगा हो दोस्तों तो जरूर लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। आपने अपना टाइम दिया, आपके टाइम के लिए दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद।